नमस्कार साथियों साथियों अभी कल मेरे पास जब है एक वीडियो आया और वीडियो था हमारे देश के एक पूर सैनिक का इनका ये हैं अवतार सिंग जी अवतार सिंग इनका नाम है और पंजाब से हैं ये इन्होंने जो वीडियो मुझे भेजा एक कहते हैं न जब हमारे देश का सैनिक इतना तूट जाए मतलब मेरे कहने का मतलब है इनकी उस वीडियो के अंदर एक भावुकता नजर आ रही थी एक दुख नजर आ रहा था इनकी आँखों में एक तूटा पन नजर आ रहा था इनकी वीडियो में कोई आदमी जब परिशान हो जाता है या बहुत दुखी हो जाता है तब जाकर के वो पूरे देश से या अपने चाहने वालों से अपील करता है इन्होंने वो वीडियो मुझे भेजा कुछ अपना समझ के भेजा कि लगा कि शैद मैं आप लोगों तक पहुँचाऊं आप लोगों तक इनकी आवाज पहुँचाऊं क्योंकि चाहते थे कि इनकी आवाज पूरे देश के सेनिकों तक जरूर पहुँचे आप से भी नेविदन करूँगा मैं ये वीडियो मैं आप तक पहुचा रहा हूँ अपना फर्ज समझ के, आप तक पहुचा रहा हूँ आप देख रहे हूँ, आपका भी फर्ज है कि आप अपने तक ना रखें इस वीडियो को, आप अपने चाहने वाले सभी सैनिकों तक तो जरूर भेजें, लिखा है देखें देख के सभी सैनिकों को ललका रहा, वीडियो हुआ पूरे देख में वायरल, सभी पूर सैनिकों को चेताया, बहुत जरूरी है, इनकी वो बातें आप भी ध्यान से सुनें, आज किस तरीके से पंजाब के अंदर, आज किस तरीके से पंजाब के अंदर आपको पता है कि कि किसान आंदोलन अभी चल रहे हैं ना सरकार किसानों की सुन रही है ना सरकार जवानों की सुन रही है ना सरकार युवाओं की सुन रही है ना सरकार महिलाओं की सुन रही है महिलाओं बेटियों को भी हमें भूलना ने चाहिए देश की पहलवान बेटियों दिल्ली के जंतर म पर पिछले एक साल से ज़्यादा के समय हो चुका अपनी वन रेंक वन पेंशन और MSB की मांग को लेखे बैठे हैं लेकिन आज देश का लोकतंतर का चोथा संब मीडिया ना जाने कहां पल्लू में छुपा बैठ है सरकार के सरकार आख मूंद के इन जैन्वन मुद्दों को ज अपना फर्ज आदा जरूर करना उस वीडियो को इतना शेयर करना इतना शेयर करना ताके सभी देश भरके सभी सैनिकों तक तो जरूर पहुँच जाए वो इनकी आवाज मैं वो वीडियो दिखाता हूं आपको सारे ही साब का सैनका नू पूर जोर अपील कर दे हां के सोनू पता ही आए प्राबो की कसाना ते और जवाना देो ते की पीड़ा पहरी हैं हना कि सारे ही संजोक्त जवान मोर्चे ने सारे ही माज़ा मालवा दवाबा हर्याना रास्तान दिल्ली हमाचल सारे ही जथे बंदिया ने एक विचार कीता है को मता पास कीता है कि जड़े की सुबा सारे ही मुबायल दे होते वर्सप दे होते कानफरंस कीती सी की जो पूरा टैम अद्धा पूरा कंट्रा सारी डिस्कस होन तों बाद जो फैंसला लेया गया है ओ फैंसला यह लेया गया है कि नती तरीक देन वीरवार नती दो दो हैर चोवी देन वीरवार शंबू बाडर नौवजे जिते भर्याने दा और पंजाब दा बाड़ दे होते जो फोरसां लगिया है और दू थोड़ा या राइपुर्याले पासे सारे नुपता है जिते मीडिया वाला नियां गडिया लगिया हों दिया हन उस एरिये दे बच्च आपा दरिया वशाके और सही नौवजे जो अपनी मीटंग है साहब का साइंड का दी पूरी पंजां स्टेटां दे साहब का साइंड को थे सारे संजोब्त जवान कसान मोर्चे दी सारे अंधी 12 मीटंग होनी है उस मीटंग दो पहला आप जरूर अपने साहब का साहिन के जो घ्रयाना पंजाब रास्तां दिल्ली ते हमाचल दे जिनने भी साहब का साहिन कहन उत्य तैम न पहुंचके आपा भी एक मीटंग करनी है म भी में करनतों बहुति जोबी उत्य वित्ये साहरमा कि जोबी ओतत्रहाल में बैठके अपा आप में भी निरना लेना । न दका कुर्म है कि यह वह भी मिंट तो में जवा Cakeन होकि स्टम के समेंदी लोड स्ट हूं प्र उतलिवे जुर्स वेज गुसे गिल्ले जहां किसे नूँ चंगा मोडा बोले आ गया जहां कोई गल्त भेमी दिवचे गुसा करके बैठाया नूँ शाया नूँ हाथ बन के बेंती है कि आपनी आउदी लडाई है कसाना दी और जवानना दी को कि आपनी भी MSP दा सरकार नहीं दे रही ते कसाना नूँ भी MSP नहीं दे रही इसलिए सानू अज कसाना दिना मुड़ डालाके ख़ड़ना चाहिए करकाल नूँ कसान साटे ना मूड़ डालाके ख़ड़नागे मांग एक की है जिए अपां आज अज कसाना दिना ख़ड़ देंद सरकार दिक दो सनिया पहुँच्चता है कि जवान और कसान कठे हो गया है फिर दो आपका कठे हो गए तर फिर कोई हो जी को जट है नहीं जड़ी अपने जट सकते फिर आपका लड़ाई जूर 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 पूर फील है नती दो नती तरीक दूजा मिना, दें वीरवार, टैम नौवजे शंपू बाडर, साधे करपाल सेंग जी, बादिया तर्मीफो जी, साधे अमरीक सेंग जी, चाडमासाब, ए साधे वाईगुरु जी, साधे जड़े राजपुरे नेड़े रें दे है बाकी जड़े राजपुरे दे आसपास दे जिनने भी साटे योदे हैं गए है साथ का सायन के जाँची ओजी वह तो पहला पहुंच गोंच के ओठेख जी जो विशा विशाई है त्यारी है ओ सारी त्यारी एज़ेसाठे जो देखर नगे वस एही बेंटियां करने हैं कि लेट नहीं किसे ने होना ठीगा द्वारा फिर बेंटी का दिए नती त्रीग दुजा मिना कि देन वीरवार टैम नौवजदा शंबू बड्र दोते साप का साइन का दी मीटन होनी है उत्ते जो भी फैंसला ले आ साइन वह भ्यगर जी का खालशा वह भ्यगर जी की फते अब आपने ये वीडियो देख लिया और आप ने देखा होगा कितने दुखी मन से इन्होने अपना ये वीडियो बनाया होगा उस समय पूरे देश के सैनिकों भाईयों से अपील करी है कि इस समय एक जुट हो करके हमारे देश के किसानों का हमारे देश के जवानों का साथ दो क्योंकि यदि अब साथ नहीं दिया अभी नहीं तो कभी नहीं कभ दोगे अगर आपको बाके लगता है कि इन्होंने जो बोला है वो सही बोला है तो इनकी जो इच्छा है कि इनकी आवाज इनकी बात सभी देश के सैनिकों तक पहुँचे तो वो जरूर पहुचाना मैंने पहले भी कह था कि मैंने तो अपना फर्ज अदा किया है आप तक ये बात पहुँचाके अब आपका फर्ज बनता है कि इनकी आवाज को आगे तक पहुँचाने का अगर आपको वाकरी हमारी बात अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर करना चैनल को सबस्क्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिलकुल मत भूलेगा जय हिंद जय भारत